कुछ मेरे दिल ने कहा, कुछ तेरे दिल ने कहा, अब हम क्या कहे क्या सुने, जब दिल बातें करने लगे। Hello Beautiful People, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? Tarot lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। मैं आज फिर से आ गई हूँ एक pick a card reading लेकर आप सभी के लिए। और गाना सुनकर आपको पता तो चल गया होगा कि आज का रीडिंग का टॉपिक क्या होने वाला है ना गाइस। तो आज का रीडिंग का टॉपिक यही है कि क्या वो आपसे कुछ कहना चाहते हैं। जी हाँ, वो यानी कि आपके वो जिनसे आप प्यार करते हो, जी जो अभी आपसे कुछ रूठे हुए हैं और मनाने पर भी नहीं मान रहे हैं ना गाइस। तो यहाँ पर हम देखना चाहते हैं कि कौन सी बातें हैं जो वो अभी आपसे शेयर करना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं पर बता नहीं पा रहे हैं, कैसी सिचुएशन से वो गुजर रहे हैं, इसे आज हम देखेंगे उनकी रीडिंग मेरी जबानी। ओके गाइस, तो आपको यहाँ पर जो भी मैसेजेस मिलेंगे, जो भी रीडिंग मिलेगी वो होगी आपके पार्टनर की तरफ से आप सभी के लिए गिफ्ट। ओके, गिफ्ट मैं इसलिए कह रही हूँ गाइस क्योंकि ये मेरे तरफ से, मेरे जबान से निकलेगी और आप सबको सुनाई देगी और आपको यहाँ पर ऐसे लेना है कि ये आपके पर्सन की तरफ से ही आपके लिए भेजा गया है। ओके गाइस, समझ गए ना? सो स्टे पॉजिटिव। ओके, तो देखिए यहाँ पर मैंने दो पाइल्स रखे हैं। यहाँ पर पहला पाइल है ब्लू स्टोन, यानी कि पाइल नंबर वन है ना गाइस। ये है pile number one blue stone. जिन्हें ब्लू कलर, नीला रंग पसंद है आप वो इसे चूज कर लीजिए। जिन्हें लाल रंग पसंद है, है ना, लाल यानी कि खतरे की घंटी <laughs> पर मेरा बहुत फेवरेट है रेड कलर। ओके, तो जिन्हें रेड कलर पसंद है वो रेड ले लीजिए, जिन्हें ब्लू पसंद है वो ब्लू ले लीजिए। मेरी पसंद पर बिल्कुल भी मत जाइए, ओके, क्योंकि आपकी पसंद ही ज़्यादा मायने रखती है। तो I hope guys आपने पाइल चूज़ कर ली है। मैं चूज़ करना चाहूँगी, स्टार्ट करना चाहूँगी पाइल नंबर वन की रीडिंग से, यानी कि ब्लू स्टोन से। ठीक है गाइस, इसे हम अभी हटा देते हैं यहाँ से, थोड़ा खेल ले गाइस। <laughs> चलिए, तो ये क्या है गाइस, ये है पाइल नंबर वन। ओके, तो वो आपसे क्या कहना चाहते हैं अभी इस वक्त। ओके, जब आप ये रीडिंग देख रहे हो उनकी तरफ से आपके लिए क्या मैसेजेस वो भेजते हैं। ओके, इसे आज हम देखने की कोशिश करेंगे। क्या है उनके दिल में फीलिंग्स आपके लिए, है ना गाइस, यही देखना है।
गाइस मैंने कर ली है कार्ड्स की शफलिंग। चले निकालते हैं यहाँ से कुछ कार्ड्स और देखते हैं कि वो आपसे क्या कहना चाहते हैं अभी इस वक्त। पहला कार्ड आया है डेविल का। <laughs> डेविल का पहला कार्ड आया है गाइस। ओके, दूसरा कार्ड आया है टू ऑफ पेंटिकल्स का। हम्म, एस ऑफ सोर्ड्स। ओके, और यहाँ आया है seven of pentacle, sorry seven of cups. वाह, ये यहाँ पर क्या आया है guys? Ten of pentacles. Okay, तो मुझे यहाँ पर इस इंसान की बहुत सारे जो है मिक्स इमोशंस, मिक्स फीलिंग्स मुझे नजर आ रही है। ओके, और वाह, यहाँ पर आया है nine of cups, beautiful card. Oh my god, six of wands, यानी कि यहाँ पर दो दो शादी का कार्ड हमें मिला है गाइस। ब्यूटीफुल, बहुत चीजें कहना चाहते हैं आपसे। Empress, oh cool, wow, six of cups. और एक कार्ड चाहिए मुझे, ace of wands. Ace of wands यानी एस के यहाँ पर मुझे दो कार्ड्स नजर आए हैं। बॉटम में भी देख लीजिए शादी का कार्ड, क्या है, क्या बात है, वाह, बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड। यानी कि इनकी ओवरऑल एनर्जी में ही विक्ट्री की एनर्जी आई है, शादी की एनर्जी आई है, जीत की एनर्जी आई है ना गाइस। और क्या चाहिए हमें? <laughs> बहुत ही खूबसूरत कार्ड्स निकले हैं गाइस। तो चलिए यहाँ पर ये रहे कार्ड्स। ओके, अब यहाँ से मैं कुछ <clears throat> messages भी निकाल लूं गाइस। तीन, चार, एक और। चलिए यहाँ पर निकाल लिए मैंने कुछ messages भी उनकी तरफ से। आप सब चीज देखेंगे, पहले tarot से रीडिंग देखेंगे, उसके बाद में ही हम ये messages को करेंगे सीधी। ओके, तब तक आप यहाँ विराजमान हो जाइए। ओके, तो ये रहे आपके कार्ड्स गाइस। चलिए शुरू करते हैं आपकी reading. Stay positive. Pile number one, यहाँ सभी साइन एलिमेंट आए हैं, आप देख सकते हो। यहाँ पर कप्स की एनर्जी भी है, यानी कि water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। उसके बाद मुझे यहाँ नजर आ रही है पेंटिकल्स की एनर्जी, यानी कि अर्थ साइन है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि। फायर साइन भी है, लियो, सेजिटेरियस, एरीज, यानी कि सिंह, धनु, मेष राशि। और कुछ लोगों के लिए यहाँ पे मुझे एयर साइन भी नजर आया है, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला और कुंभ राशि। ओके, अ, यहाँ पर, अ, एयर साइन के अलावा बाकी सभी साइन बराबर ही आए हैं guys. Okay, pile number one.
तो यहाँ पर आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं गाइज? मुझे यहाँ पर इन कार्ड्स को देखकर एक शायरी याद आ गई। बहुत दिन हो गए मैंने शायरी सुनाई भी नहीं, तो मुझे लग रहा है कि आपको एक शायरी सुना ही दूं आपके पर्सन की तरफ से। ओके सुनिए। तेरी यादों को पसंद है मेरी आंखों की नमी, तेरी यादों को पसंद है मेरी आंखों की नमी, हंसना भी चाहूं तो रुला देती है तेरी कमी। समझ गए गाइज? <laughs> तो यहाँ पर आ, ये इंसान जो भी है जिनके साथ आप डील कर रहे हो, चाहे आप मैरिड हो चाहे अनमैरिड हो, पर यहाँ पर गाइस आज की रीडिंग में मैरिड की एनर्जीज भी बहुत ज़्यादा निकली है कि आप किसी मैरिड से डील कर रहे हो, ऐसा ऐसी एनर्जीज भी निकली है, या फिर आप खुद मैरिड हो और इस रीडिंग को देख रहे हो अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए, ऐसा कुछ नजर आया तो मैंने आपको बता दिया। ओके गाइज, यहाँ पर क्या चल रहा है देखिए, जैसा कि मैंने अभी शायरी में आपको कहा कि हंसना भी चाहो तो रुला देती है तेरी कमी, यानी कि आपकी यादें इस इंसान को इतनी ज़्यादा परेशान कर रही है और ये आपको अभी यही कहना चाहते हैं, यही आपको बताना चाहते हैं कि मुझे तुम्हारी बहुत याद आ रही है और तुम्हारी जो यादें हैं वो अनफॉरगेटेबल है। अनफॉरगेटेबल फॉरगेटेबल का मतलब क्या होता है कि जिसे हम भुला नहीं पाते, है ना, भुला नहीं पाने वाली यादें इस इंसान के जहन में, इस इंसान के दिल में आपके लिए बसी हुई है और आपको बहुत ज़बरदस्त तरीके से ये इंसान इस वक्त अभी जब आप ये रीडिंग देख रहे हो आपको ये बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं गाइज। इस बात को मैंने कैसे कह दिया कि आपको मिस कर रहे हैं, मुझे तो प्रूफ देना पड़ेगा आपको, है ना गाइज। तो प्रूफ में यहाँ पर क्या है, द एम्प्रेस का कार्ड आया है और एम्प्रेस के कार्ड के साथ में यहाँ पर क्या आया है गाइज, डेविल का कार्ड आया है। तो आप जानते हो डेविल की एनर्जी कैसी होती है। डेविल की एनर्जी ऐसे इंसान को दिखाती है जिसका अट्रैक्शन आपकी तरफ बहुत ज़्यादा है, ठीक है, यानी कि बहुत ज़्यादा आपकी तरफ इनका अट्रैक्शन है, फिजिकल अट्रैक्शन है, या फिर अगर अगर आपके पर्सन कैसे हैं आपको ज़्यादा बेहतर पता होगा, ये या फिर ये नशा वगैरह भी करते होंगे, स्मोक करते होंगे, अल्कोहल लेते होंगे, है ना, ऐसे भी आपके पर्सन हो सकते हैं। ये बिहाइंड द सीन वाली बात हो गई। Okay guys, <laughs> behind the scene वाली, यानी कि यहाँ पर मुझे लगता है कि आपके पर्सन कहीं ना कहीं एडिक्शन में, किसी चीज़ के एडिक्शन में फंसे हुए भी हो सकते हैं। और दूसरी लत जो इन्हें लगी है वो है आपकी लत लग गई है, है ना। मुझे तो तेरी लत लग गई लग गई, जमाना कहे लत ये गलत लग गई, समझ गए <laughs> गाइस, यही चल रहा है, यानी कि they are missing you very very badly. Unforgettable memories आपकी इस इंसान के जहन में है, इस इंसान के दिल में है, आपको बहुत ही ज्यादा याद कर रहे हैं, बहुत ही ज्यादा मिस कर रहे हैं और यही बात ये आपसे कहना चाहते हैं।
दूसरी बात यहाँ पर ये इंसान क्या कहना चाहते हैं गाइस, ये आपको ये बताना चाहते हैं कि ये इंसान अभी किसी न किसी दो चीज़ों के बीच में अटक गए हैं, फंस गए हैं। मैं कहीं पर फंसा हुआ हूँ या कहीं पर फंसी हुई हूँ जिससे निकल पाना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा है। ये इंसान आपको ये बताना चाहते हैं कि मेरी लाइफ इतनी इजी नहीं है, इतनी आसान नहीं है जितना तुम समझती हो या जितना तुम समझते हो। मैं मैं तुम्हें जितना याद करता हूँ, तुम्हें जितना पसंद करता हूँ, तुम्हें जितना प्यार करता हूँ, उतना ही मेरा जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी और तरफ भी है। यानी कि डेफिनेटली यहाँ पर ये इंसान जो है दो दो चीज़ों का सामना करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं और यही चीज़ ये आपको भी बता रहे हैं कि मेरी जो लाइफ की जर्नी है वो इतनी सिंपल तुम्हें नजर आती है उतनी नहीं है। मैं बैलेंस करने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं जो है तुम्हें मिस कर रहा हूँ, मैं तुम्हें बहुत याद कर रहा हूँ, पर मैं कहीं ना कहीं फंस गया हूँ जिससे मैं अभी निकल नहीं पा रहा हूँ। ये बात आपसे ये इंसान कहना चाहते हैं गाइस, यही कह रहे हैं वो आपसे। इसके अलावा देखिए गाइस, यहाँ पर इस इंसान के दिल में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, ओके, जो इन्हें बिल्कुल भी you know आपकी तरफ बढ़ना, बढ़ने का मन इस इंसान को बहुत ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा सपने देख रहे हैं आपके साथ, इन्होंने बहुत सारे सपने यहाँ पर देख रखे हैं, ओके। पर जैसा कि इन्होंने बताया है कि यहाँ पर मैं किसी चीज़ के बीच में फंस गया हूँ, उसी वजह से मैं तुम्हारी तरफ नहीं आ पा रहा हूँ, बढ़ नहीं पा रहा हूँ। एस ऑफ सोर्ड्स के दो कार्ड्स आए हैं गाइज, एक नहीं दो दो कार्ड्स आए हैं, ace of swords, ace of wands, है ना। तो ये दोनों चीज़ें दिखा, दिखाती है। एस ऑफ वैंड्स भी यहाँ पर दिखा रहा है। ये दोनों पावरफुल अट्रैक्शन वाली एनर्जी होती है गाइज, ओके। अट्रैक्शन और ढीठ वाली एनर्जी होती है ना गाइस, की जिद्दी टाइप की। मुझे लगता है आपके पर्सन बहुत ही ज़्यादा जिद्दी है, बहुत ही ज़्यादा नॉटी है, बहुत ही ज़्यादा नटखट है आपके पर्सन। एक बार किसी चीज़ को करने की ठान लेते हैं तो बस ठान ही लेते हैं। फायर और देखिए यहाँ पर सोर्ड्स की एनर्जी आई है, है ना। तो ये दोनों ही इनके जिद को दिखाता है कहीं ना कहीं। एयर साइन और फायर साइन यहाँ पर मुझे नजर आ रहा है। तो जब ये एक बार अपनी बात ठान लेते हैं कि मैं ये करके ही दम लूंगा तो ये कर कर ही लेते हैं। और यहाँ पर दो दो एस यानी कि दो दो शुरुआत का कार्ड यहाँ पर आया है। तो इस इंसान के जहन में आपके साथ फिर से एक रीयूनियन, एक रिलेशनशिप फिर से शुरू शुरू करने की इच्छा इस इंसान के दिल में बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से अभी यहाँ पर चलती हुई मुझे नजर आ रही है। दो दो शुरुआत, दो दो शुरुआत, यानी कि इस इंसान के दिमाग में जहां पर आप घूम रहे हो वहीं पर इस इंसान के दिमाग में कि फिर से रिलेशनशिप स्टार्ट करने के बारे में, अपने लाइफ को आगे बढ़ाने के बारे में वो भी आपके साथ ये इंसान सोच रहे हैं। और यही बात ये आपको अभी यहाँ पर कहना चाहते हैं कि मैं तुमसे ज़्यादा दिन दूर नहीं रह पा रहा हूँ, पर मेरी कुछ समस्याएं हैं जिसकी वजह से मैं आ नहीं पा रहा हूँ, पर मैं तुम्हारे पास आना चाहता हूँ या मैं तुम्हारे पास आना, आना चाहती हूँ, नई शुरुआत मैं यहाँ पर करना चाहती हूँ। तो इस टाइप की जो मैसेज है ये इंसान आपको यहाँ पर दे रहे हैं, ये आपको बताना चाहते हैं। साथ ही ये इंसान क्या कहना, कहना चाहते हैं गाइस, यहाँ पर ये क्या इंसान कहना चाहते हैं कि जो यहाँ पर टू ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है ना कि यहाँ पर कुछ बैलेंस कर रहे हैं, वही एनर्जी यहाँ पर हमें सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी ने भी दिखाया है कि इस इंसान के सामने बहुत से ऑप्शंस है। देखिए दो तो यहाँ पर दिख चुके हैं, शायद एक आप हो और एक यहाँ पर जो है वो कोई दूसरा हो सकता है। <clears throat> और यहाँ पर तो देखिए सेवन ऑप्शंस इस इंसान के लाइफ में, आप, आप दोनों के, आप इन दो ऑप्शंस के अलावा ना यहाँ पर और भी बहुत सारे ऑप्शंस इस इंसान के पास है। और ये इंसान जो है देखिए किस तरीके से इन सब, अ, कप्स को देख रहे हैं ना कि इनके लिए कौन सा बेहतर है, है ना। तो ये जो है एक सही रास्ते को चूज नहीं कर पा रहे, एक सही डिसीजन को ये इंसान ले नहीं पा रहे हैं। हालाँकि इनका जो है दिल और दिमाग आपकी तरफ, अ, बहुत ज़्यादा you know आपकी तरफ ही बढ़ने का होता है, पर रास्ते में ऑप्शंस इतने हैं, हर्डल्स इतने हैं इस इंसान के कि कहीं ना कहीं ये इंसान अभी मुझे कंफ्यूजन में लग रहे हैं। तो ये भी आपको ये बात बताना चाहते हैं कि मेरे पास ऑप्शंस बहुत ज़्यादा है और मैं जो है इन ऑप्शंस के बीच में कहीं ना कहीं फंस चुका हूँ, ट्रैप हो चुका हूँ और मैं जो है इस ऑप्शन के बारे में अभी सोच रहा हूँ, मैं निकलने की कोशिश कर रहा हूँ पर मैं निकल नहीं पा रहा हूँ। निकलने की कोशिश मैंने यहाँ पर क्यों कह दी है गाइस, क्योंकि यहाँ पर देखिए नई शुरुआत का बहुत ज़्यादा कार्ड आया है, दो कार्ड नई शुरुआत का आया है, बाकी तो सब शादी के कार्ड आए हैं, आप खुद देख सकते हैं। यहाँ पर कुछ लोगों की, अ, जो है ये एक you know guys ये गुड न्यूज़ को भी दिखाता है, सिक्स ऑफ, अ, जो वैंड्स की एनर्जी है कि गुड न्यूज़, अ, मतलब कुछ प्रोग्रेस, सक्सेस का कार्ड भी होता है सिक्स ऑफ वैंड्स, है ना। यहाँ पर सक्सेस का कार्ड्स बहुत ज्यादा आए हैं, विश फुलफिलमेंट का कार्ड आया है, यानी कि ये इंसान आपसे कहना चाहते हैं कि, अ, जो खुशियां ये कहीं और ढूंढ रहे थे ना, यहाँ पर ऑप्शंस देखिए इनके लाइफ में बहुत सारे ऑप्शंस है गाइज, रास्ते बहुत है इस इंसान के पास में, इस बात से हम इनकार नहीं कर सकते, ओके। तो ये कहते हैं कि मेरे पास ऑप्शंस भले ही बहुत सारे हैं पर मैं वहां पर खुश नहीं हूँ, क्योंकि मेरा जो है दिल तुम्हारे पास है, आपको पसंद करते हैं, आपको प्यार करते हैं, आपके तरफ ही अट्रैक्शन है और इन्हें लगता है कहीं ना कहीं आप ही एक मैरिज मटेरियल हो इनके लिए कि you know एक शादीशुदा जिंदगी जब, अ, अच्छी होती है, बेहतरीन होती है, उसी इंसान के साथ होती है जिसे हम पसंद करते हैं, जिसे हम प्यार करते हैं ना। तो इस इंसान को भी यही यहाँ पर यही लग रहा है कि मुझे शादी अगर करनी है तो इसी इंसान से करनी है जिसे मैं प्यार करता हूँ या करती हूँ। अब यहाँ पर मैसेजेस तो इन्होंने आपके लिए, हमारी रीडिंग का टॉपिक ही यही है कि मैसेजेस आपके लिए यहाँ पर ये भेज रहे हैं कि ये आपसे क्या कहना चाहते हैं, तो ये आपसे यही कहना चाहते हैं कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, मैं तुम्हारे साथ शादी करना चाहता हूँ। और शादी का कार्ड यहाँ पर एक नहीं तीन तीन आया है, आप देख लीजिए। टेन ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पर क्या दिखाता है, इस इंसान को लगता है कि है ना अगर ये आपके साथ रिलेशनशिप में आएंगे, अगर आपके साथ इन्होंने घर बसा लिया तो इनकी लाइफ बहुत ज्यादा खूबसूरत हो जाएगी, है ना। क्योंकि आप एक ऐसे इंसान हो जो, अ, you know एक विश फुलफिलमेंट होती है ना गाइस, कि किसी की मनोकामना पूरी हो जाती है, है ना। तो ऐसी टाइप की विश हो आप इस इंसान के लिए। देखिए यहाँ पर इनका विश फुलफिलमेंट का भी कार्ड आया है, यानी कि इस इंसान के दिमाग में, इस इंसान के दिल में आपके साथ घर बसाने की बहुत सारी विशेष है। एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन कार्ड तो यहाँ पर मैरिज का ही आया हुआ है, देख लीजिए गाइस।
ये तीनों कार्ड मैरिज का ही है। यहाँ पर 11 11 यहाँ पर twin flame जर्नी हो सकती है आप लोगों की। कुछ लोगों के लिए यहाँ पर कार्मिक रिलेशनशिप हो सकता है, है ना। और कुछ लोगों के लिए यहाँ पर सोलमेट कनेक्शन भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर शादी के बहुत सारे कार्ड जो है मुझे नजर आए हैं। ओके, तो सब टाइप के रिलेशनशिप मुझे यहाँ पर आज की रीडिंग में नजर आई है कि सभी कनेक्शन के लिए ये रीडिंग हो सकती है। ओके, तो इस इंसान की इच्छा है कि आपके साथ शादी करनी है, आपके साथ ही घर बसाना है, क्योंकि इन्हें लगता है कि आपके अलावा इनकी इच्छाएं, इनकी विशेष जो है कोई और पूरी नहीं कर सकता। यहाँ पर आप ही वो एक इंसान हो जो इनकी हर तमाम you know गलतियों को भी आप माफ कर सकते हो, you know आप इन्हें प्यार दे सकते हो, आप एक परफेक्ट पर्सन हो इनके लिए, है ना, आपसे बेहतर कोई नहीं है। तो ये सब तमाम चीजें ये बस आप खुश होना चाहते हैं गाइस। नाइन ऑफ कप्स ने यहाँ पर दिखाया है कि this person wants to be happy in his और हर लाइफ। अपने लाइफ में ये आप खुश होना चाहते हैं, अपनी you know, अ, अपनी राहों से निकलकर अपनी गलतियों को सुधार कर ये इंसान कहीं ना कहीं अब जो है एक आराम भरी जिंदगी बिताना चाहते हैं और उस इंसान के साथ बिताना चाहते हैं जिस इंसान के साथ इसका ट्रू कनेक्शन है। और वो इंसान यहाँ पर कौन हो, वो इंसान हो यहाँ पर आप, यानी कि द एम्प्रेस की एनर्जी यहाँ पर आपकी आई है। तो इस बात में कोई डाउट नहीं है कि ये इंसान आपको पसंद नहीं करते, आपको प्यार नहीं करते। बहुत से इमोशंस है इस इंसान के दिल और दिमाग में, पर यहाँ पर ये इस इंसान ने एक बात यहाँ पर कह दी है कि मैं अभी कहीं पर फंसा हुआ हूँ, मुझे अब यहाँ से निकलना है। ये निकलना चाहते हैं गाइस, क्योंकि निकलने का कार्ड यहाँ पर <coughs> दो दो आया है, दो दो निकलने का कार्ड और दो दो जो है नई शुरुआत का कार्ड यहाँ पर आया है। यानी कि इस इंसान की बहुत सी दिली ख्वाहिश है कि ये सब बंधनों को तोड़कर, अपनी मजबूरियों से निकलकर, अपनी गलतियों को सुधार कर, है ना, ये आपके पास आना चाहते हैं और शादी के लिए आना चाहते हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पर नजर आया है दोस्ती का ऑफर। ओके, दोस्ती का ऑफर ये लेकर आना चाहते हैं, पर आना चाहते हैं, यही आपसे कहना चाहते हैं। और ये बात आपको डायरेक्ट ये इंसान कह नहीं पा रहे हैं, एटीट्यूड में है, घमंड में है, क्योंकि इस इंसान ने कहीं ना कहीं पास्ट में आपका बहुत ज़्यादा दिल दुखाया है गाइस। क्योंकि डेविल के एनर्जी ने जो पहला हमारा कार्ड आया था ना, इस एनर्जी ने ही हमें दिखा दिया है कि इस इंसान ने आपको कितने हद तक सताया है। कोई लिमिट नहीं है कि इतने ज़्यादा आपके आंखों में आंसू दिए हैं इस इंसान ने। आपके साथ हो सकता है कि धोखा हुआ है, चीटिंग हुई है, आपको प्यार का झांसा दिया और कहीं और चले गए, है ना, दूसरों की बातें मानी है, आपको डोमिनेट किया है, ह्यूमिलिएट किया है, है ना। आप बस इनके भरोसे बने रहे और इस, ये इंसान क्या करता गया, आपसे धोखे पर धोखा आपके साथ ये इंसान करता गया। पर अब यहाँ पर क्या हो रहा है, ये इस इंसान से रहा नहीं जा रहा, क्योंकि इस इंसान को लग गई है आपकी लत, है ना गाइस। एडिक्शन में है ये, बहुत ज़्यादा एडिक्शन में है और एडिक्शन के साथ साथ यहाँ पर प्यार भी है, है ना। जैसा कि मैंने बताया यहाँ पर तीनों कनेक्शन मुझे नजर आए हैं, soulmate, twin flame, twin flame और कार्मिक रिलेशनशिप तीनों नजर आए हैं। तो यहाँ पर हो सकता है कि कनेक्शन भी इसी टाइप का निकला है। देखिए गाइस, कुछ लोग यहाँ पर आपके साथ शादी के लिए वापस आना चाहते हैं, शादी का तीन कार्ड आया है। कुछ लोगों के लिए यहाँ पर ये रिलेशनशिप बनाने के लिए आ सकते हैं, ओके, और कुछ लोगों के लिए यहाँ पर ये फ्रेंडशिप करने के लिए ये आना चाहते हैं। तो तीन टाइप का सिचुएशन मुझे यहाँ पर नजर आया, तो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया गाइस। और कुछ लोग यहाँ पर जो है मुझे ज़्यादातर एनर्जीज अरेंज मैरिज की यहाँ पर नजर आ रही है, यानी कि ये इंसान कहीं ना कहीं जो बैलेंसिंग यहाँ कर रहे हैं, हो सकता है कि ये चाहते हैं कि प्यार तो आप दोनों में है ही, पर शादी आप दोनों की अरेंज तरीके से हो, यानी कि फैमिली मान जाए, आपकी फैमिली मान जाए, उनकी फैमिली मान जाए, और you know तमाम लोगों की सहमति से, सभी के आशीर्वाद से जो है हमारी शादी हो। तो इस टाइप की थिंकिंग भी इस इंसान के दिल और दिमाग में कहीं ना कहीं चल रही है, क्योंकि अरेंज मैरिज का बहुत जबरदस्त कार्ड यहाँ पर दोनों आया है, सिक्स ऑफ वैंड्स और फोर ऑफ वैंड्स, ये दोनों ही अरेंज मैरिज की तरफ ज्यादा इंडिकेट करती है। ओके, यानी कि प्यार तो है, लव मैरिज ही है, पर चाहते हैं कि ये अरेंज तरीके से हो, you know कि फैमिली की सहमति से हो। तो इस टाइप के थॉट्स इस इंसान के दिल में चल रहे हैं और शायद इसी वजह से यहाँ पर ये इंसान कहीं ना कहीं बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, किसी चीज़ को मनाने की कोशिश करते हुए मुझे यहाँ पर नजर आए हैं। तो ये तमाम बातें आपके साथ ये कहना चाहते थे गाइस, तो मैंने आपको बता दी कि ये इंसान आपके साथ फिर से शुरुआत करना चाहते हैं। They want to come back in your life again, फिर से आना चाहते हैं, पर जैसा कि मैंने बताया है कि कुछ प्रॉब्लम्स है, कुछ हर्डल्स है यहाँ पर, कुछ ब्लॉकेजेस है यहाँ पर। ये दो कार्ड ने इनके ब्लॉकेजेस को दिखाया है, तो यहाँ पर इन ब्लॉकेजेस को क्लियर होकर इस इंसान को आपके पास आना है, पर आएंगे तो ज़रूर, क्योंकि यहाँ पर ये चाहते ही है कि आपके पास आना, और इन्होंने आपसे यही मैसेज भेजा है कि मैं वापस आना चाहता हूँ, तुम्हारे साथ नई शुरुआत करना चाहता हूँ। समझ गए गाइस? हम्म <coughs> मुझे लग गई बहुत ज़बरदस्ती खांसी गाइस, बहुत ज़बरदस्त तरीके से खांसी हुई है। ओके, फिर भी मैं रीडिंग कर रही हूँ, तो चलिए देखते हैं क्या है इनके मैसेजेस में आपके लिए। You will get my message very soon. वाह, मैं बोल ही रही थी कि ये इंसान आपके पास नई शुरुआत करना चाहते, नई शुरुआत करना चाहते, नई शुरुआत <laughs> करना चाहते, और यहाँ पर इन्होंने बोल ही दिया कि तुम्हें मेरा मैसेज बहुत जल्दी मिलने वाला है, है ना guys? Hmm, good. Don't lose hope, ये कह रहे हैं कि उम्मीदें कायम रखो, उम्मीदें मत छोड़ो, उम्मीदें नहीं छोड़नी है। समझ गए गाइस? हम्म, अच्छा अच्छा मैसेज है। अब यहाँ क्या है? गलती सिर्फ मेरी नहीं थी। हाँ, तो यहाँ पर ये जो मैसेज भेजा है ना, ये डेफिनेटली कार्मिक रिलेशनशिप वालों ने भेजी होगी। <laughs> ये डेविल जो है ना आपके रिलेशनशिप में, उन्होंने यहाँ पर घमंड में, मैंने कहा ना कि घमंड है, ईगो है, ये है, वो है, तो गलती सिर्फ मेरी नहीं थी, अभी भी एटीट्यूड यहाँ पर दिखा रहे, और ये कार्मिक वाले ही हो सकते हैं, मुझे पता है, पता है, पता है। <laughs> ये डेविल की एनर्जी आप ही रखो यहाँ पर, रह जाओ यहाँ पर। गलती मेरी नहीं थी। <laughs> अपनी गलती नहीं मान रहे, कह रहे कि आपकी भी गलती थी। हो सकता है गाइस आपकी भी गलती थी, है ना।
वाह ब्यूटीफुल। यहाँ पर क्या आया है गाइस, देख लीजिए मैसेज में, reconciliation. Wow beautiful. So they want to reconcile with you. ये आपसे फिर से जो है पैचअप करना चाहते हैं, फिर से रिलेशनशिप में आना चाहते हैं, फिर से यू नो ब्रेकअप को भुलाकर, बुरी बातों को भुलाकर आपसे मिलना चाहते हैं, रिलेशन को फिर से खड़ा करना चाहते हैं गाइस। रिकॉन्सिलिएशन का कार्ड आया है, वाह वंडरफुल। यहाँ पर दो दो इसी वजह से शायद ये इसका कार्ड आया था ना गाइस की नई शुरुआत का। वाह ब्यूटीफुल, मजा आ गया ये देखकर। प्यार है तुमसे आज भी, तो ये कह रहे हैं कि प्यार है तुमसे आज भी। और मैंने आपको शुरुआत में ही गाना सुना भी दिया था, है ना, कि मुझे तो तेरी लत लग गई लग गई, है ना गाइस। तो यहाँ पर ये आज भी आपसे प्यार करते हैं और कह रहे हैं कि आज भी मैं तुमसे बहुत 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 प्यार करता हूँ, मैं तुम्हें बहुत जल्दी मैसेज करूँगा। गलती सिर्फ मेरी नहीं थी, गलती तुम्हारी भी थी। उम्मीदें मत छोड़ो, हम जो बहुत जल्दी यहाँ पर रिकॉन्सिलेशन करेंगे, यानी कि हम फिर से मिलेंगे, एक होंगे। यहाँ पर यही सब चीज़ें, यही सब बातें पाइल नंबर वन आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं। समझ गए गाइस? और मुझे ब्यूटीफुल रीडिंग देखकर बहुत ही खुशी हुई है, आपका नहीं पता गाइस। आई होप आपको भी रीडिंग पसंद आई हो, और पसंद आई हो तो वीडियो पर क्या करना है गाइस, एक शेयर मार देना और आ, क्या करना है, लाइक और कमेंट कमेंट करना बहुत ज़रूरी कमेंट होता है मेरे लिए, ओके। और इतना कहते हैं अब रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। अपना रखना है बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी pile number two red stone choose किया है, चलिए देख लेते हैं आपकी रीडिंग कैसी होने वाली है, आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं इस रीडिंग के ज़रिए, है ना गाइस। यही हमें देखना है। <coughs> सॉरी, <coughs> बहुत ज़बरदस्त खांसी लगी हुई है गाइस मुझे। ओके, मैंने कर ली है कार्ड्स की शफलिंग गाइस। अब निकालते हैं कुछ कार्ड्स, और पहला कार्ड आया है page of cups. Okay, six of pentacles, not bad. Oh my god, ten of swords, ten of swords. Hmm, Oh my God, love marriage, beautiful. Hierophant का कार्ड आ गया है गाइस, तो ये आपसे बहुत सी चीजें कहना चाहते हैं। माय गॉड, हायरोफेंट, साथ में कुछ कंफ्यूजन, कुछ डाउट है यहाँ पर, कुछ प्रॉब्लम्स है। ओके, तो ये आपसे कुछ और भी कहना चाहते हैं गाइस, देख लीजिए, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है ना। वाह, फुल, हम्म, बेवकूफ। <laughs> कितना गुस्सा आता होगा ना जब मैं आपके उनको बेवकूफ कह देती हूँ, है ना। मन मन में कोसते होगे मुझे, दीदी ने मेरे पर्सन को बेवकूफ कैसे कह दिया। <laughs> अब जो आपको रुआ, रुलाएगा ना गाइस, तो वो मेरे लिए बेवकूफ ही होगा ना। ये देख लीजिए, जजमेंट भी आया है, है ना। ऐसे थोड़ी मैंने बेवकूफ कहा। <laughs> कुछ गलतियां यहाँ पर की है तभी तो न्याय का कार्ड आया है गाइस। डेविल, ओके, डेविल आया है यहाँ पर। बोल ही रही थी कि बेवकूफ है, कुछ गलतियां की है तो, और डेविल का कार्ड फटाक से आ गया। और यहाँ आया है फाइव ऑफ, क्या आया है guys, five of pentacles, okay. और बॉटम में पेज ऑफ वैंड्स की एनर्जी आई है। तो चलिए देख लेते हैं कि यहाँ पर इन कार्ड्स का मतलब क्या है, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। और यहाँ पर मैं है ना गाइस साथ ही यहाँ से भी कुछ निकाल ही लेते हैं, ओके, निकाल कर रख देते हैं ताकि, ताकि क्या गाइस, ताकि हम एक साथ ही स्टार्ट करेंगे रीडिंग, ओके, सो दैट। चलिए चलिए इतना काफ़ी है, है ना। इसे अभी हम उठाकर रख देते हैं यहाँ पर और थोड़ी देर बाद निकालेंगे इन्हें, और इसे अब हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है guys, stay positive. Pile number two, sign और एलिमेंट बता दूं आपको। यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो साइन मुझे नजर आ रही है वो है पेंटिकल्स की एनर्जी, उसके बाद में वैंड्स की एनर्जी, यानी कि पेंटिकल्स होता है यहाँ पर अर्थ साइन, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि। आ, कुछ लोगों के लिए यहाँ पे वाटर साइन है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, सभी साइन है गाइस, ओके। एयर साइन भी है, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, फायर साइन भी है, लियो, सैजिटेरियस, एरीज, यानी कि सिंह, धनु और मेष राशि यहाँ मुझे नजर आई है गाइस। तो पाइल नंबर टू, इन कार्ड्स को देखकर और खास करके इस डेविल के कार्ड को देखकर ना मुझे एक गाना याद आ रहा है, छोटा सा दो लाइन सुना देती हूँ आपको, ओके, सुनिए। पहला पहला प्यार है, पहली पहली बार है, जान की भी अनजाना कैसा मेरा यार है, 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 है। पहला पहला प्यार है, पहली पहली बार है, है ना गाइस। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही मंजर चल रहा है, कुछ ऐसे ही माहौल चल रहे हैं, कुछ ऐसा ही दौर चल रहा है। क्योंकि गाइस यहाँ पर आई है डेविल की एनर्जी, यानी कि यहाँ पर अगर मैं कुछ बातें आपके पास्ट के बारे में करूँ तो यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से मुझे इस डेविल की एनर्जीज नजर आ रही है कि इस इंसान ने आपके ऊपर कितने सितम ढाए हैं, आपके ऊपर कितने जुल्म ढाए हैं, कितने आपको आंसू दिए हैं, कितना आपको रुलाया है, है ना गाइस। ये सब मुझे इस एक कार्ड को देखते ही पता चल गया है। जो जो आ, मतलब कुछ कसर यहाँ पर छोड़ी नहीं है इस इंसान ने राक्षस बनने में, डेविल बनने में, आपके और इनके रिश्ते में। ओके, तो बहुत तकलीफें दी है, बहुत दर्द दिया है, ये बात सही है गाइस। ओके, अब यहाँ पर डेविल के कार्ड के आने के बाद यहाँ पर क्या हो रहा है गाइस, ये इस इंसान की <coughs> सॉरी इस इंसान की जो भी शैतानी हरकतें थी, जो भी गलतियां थी, जो भी धोखा था, चीटिंग थी, दर्द दिया है इन्होंने, तो यहाँ पर अब क्या हो रहा है गाइस, ये इंसान आपसे कहना चाहते हैं कि मैं जो है अपने किए हुए गलतियों के लिए पछता रहा हूँ। पहली बात ये है, पछतावे का यहाँ पर दो कार्ड आया है। आपको पता है हेरोफेंट का कार्ड तो शादी का कार्ड होता है, है कि नहीं, पर इसका दूसरा मीनिंग भी होता है मेरे प्यारे प्यारे गाइस। हेरोफेंट के कार्ड का दूसरा मीनिंग होता है कि ये इंसान अब स्पिरिचुअल हो रहा है। स्पिरिचुअल होने का मतलब क्या होता है कि जब इंसान बहुत ज़्यादा गलतियां करता है, है ना, गलतियां जब हद से ज़्यादा बढ़ती है तो कहीं ना कहीं उस इंसान को अगर एहसास हो गया कि हाँ मैं मेरे से गलतियां हुई है, तब जाकर वो अपनी उन गलतियों को सुधारने की कोशिश करता है, यानी कि स्पिरिचुअल वे में चला जाता है, आध्यात्मिक होने की कोशिश करता है, अपने आप को सुधार करने की कोशिश करता है। तो यहाँ पर जो आपका ये राक्षस है, आपका जो ये डेविल है ना गाइस, ये इंसान अभी अपने आप को सुधारते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। और ये इंसान आपसे कहना चाहते कि मैं अपने आप में बदलाव ला रहा हूँ, अपने आप में चेंजेस ला रहा हूँ, मैंने जितनी भी गलतियाँ पास्ट में की है उन गलतियों की जो है मैं यहाँ पे भरपाई कर रहा हूँ, मैं बहुत दर्द में हूँ, तुम्हें दर्द देकर मैं यहाँ पर बहुत दर्द में हूँ। देखिए गाइस, टेन ऑफ सोर्ड्स की इस इंसान की एनर्जी आई है, यानी कि पछतावे में है ये इंसान। इन्होंने जो प्यारा सा खूबसूरत सा जो रिश्ता था ना आपके साथ में, आप एक ऐसे इतने खूबसूरत इंसान के साथ अगर कोई इतना ज्यादा राक्षस वाला हरकत को कोई अगर कर देता है, है ना, तो ये बहुत ही बड़ी गलती हो गई है इस इंसान से गाइस। आप कितने मासूम हो, आपने जो है इस इंसान को इतना ज़्यादा सपोर्ट किया है, इतना ज़्यादा प्यार किया है, सिर्फ प्यार नहीं किया है। पेंटिकल्स की एनर्जी हमेशा पैसे रुपए के सपोर्ट को भी दिखाती है कि आप आपने इस इंसान को कुछ चीज़ों में कमी नहीं रखी है, हर चीज़ आपने इस इंसान को हद से ज़्यादा ही दे दी और जिसकी वैल्यू इस इंसान ने कहीं ना कहीं नहीं की है। आपके प्यार के बदले आपको मिला धोखा, है ना, आपके केयर के बदले आपको मिला यहाँ पर बहुत ज़्यादा आंसू, है ना। सपोर्ट के सपोर्ट के बदले में सपोर्ट देना चाहिए था, वो तो बात ही गुम हो गई कि सपोर्ट तो दूर की बात है, कम से कम प्यार के बदले प्यार ही दे देते तो बहुत बड़ी बात होती। पर इस इंसान ने बिल्कुल क्या किया है, ऑपोजिट कर दिया आपके रिलेशनशिप में। आप प्यार लुटाते गए और ये जो है क्या करते गए, आपको आंसू देते गए। तो यहाँ पर इन सब गलतियों की वजह से ना अब इस इंसान को कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि एहसास हो रहा है, रियलाइजेशन हो रहा है, पछतावा हो रहा है। इन्हें पता है कि इन्होंने ही जो है इस प्यारे से खूबसूरत रिश्ते को जो है ख़त्म कर दिया है। अपनी इन तमाम गलतियों की वजह से आपका रिश्ता खत्म हो गया है, दी एंड हो गया है। इस इंसान को इस बात का पछतावा है, तभी जाकर ये इंसान यहाँ पर अपने आप को बदल रहे हैं, चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी गलतियों की माफ़ी मांग रहे हैं। यहाँ पर एक अच्छा सा सुधार इस इंसान में आता हुआ मुझे नजर आ रहा है और यही बात ये आपसे कहना चाहते हैं मेरे ज़रिए कि मैंने जो भी तकलीफें तुम्हें दी है मैं उसे अब जो है बदलना चाहता हूँ, मैं अपने आप को सुधार रहा हूँ या सुधार रही हूँ। ये बातें ये इंसान आपसे कहना चाहते हैं इस रीडिंग के ज़रिए। अब देखिए गाइज, इस इंसान ने यहाँ पर बहुत सी ऐसी हरकतें और भी की है, जैसा कि सेवन ऑफ वैंड्स, और अगर हम द फुल के कार्ड को यहाँ पर उठाए तो यहाँ पर मतलब मैंने कहा ना कि जब डेविल का ये कार्ड आ जाता ना तो ये काफी था ये दिखाने के लिए, ये बताने के लिए कि इस इंसान ने कौन-कौन से जुल्म जो है आप पर ढाए हैं। पर इसके साथ तो बहुत सारे निकले हैं, देख लीजिए सेवन ऑफ वैंड्स, यानी कि हमेशा इस इंसान ने आपको जो है इग्नोर किया है, आपके साथ कम्युनिकेशन ठीक से नहीं की है, अभी भी ये आपके साथ यही कर रहे हैं बर्ताव। हो सकता है कि आपको ब्लॉक कर रखा है। सेवन ऑफ वैंड्स की एनर्जी ज़्यादातर ब्लॉकेजेस को दिखाती है कि कॉल और मैसेजेस को इग्नोर करना, आपको इग्नोर करना, आपकी फीलिंग्स को इग्नोर करना, है ना। तो यहाँ पर इतने सारे ब्लॉकेजेस इस इंसान ने खुद ही जो है खड़े कर दिए हैं आप और इनके बीच में, है ना। अभी भी यहाँ पर यही सिचुएशन, ब्लॉकेजेस वाला सिचुएशन ही चल रहा है। यहाँ पर ये क्यों चल रहा है गाइज, इसके बारे में मैं कुछ देर बाद बताऊंगी। पर देखिए गाइज, यहाँ पर ये गलतियां तो बहुत हुई है। द फुल की एनर्जी यानी कि आपके पर्सन पेज ऑफ कप्स की एनर्जी देखते ही मैं मुझे पता चल गया था कि ये इंसान कोई बहुत समझदार इंसान नहीं है, है ना। पेज ऑफ कप्स की एनर्जी हमेशा हम देखते हैं ना गाइस कि आजकल तो क्या है, छोटे-छोटे बच्चों को भी you know social sites के जरिए प्यार हो जाता है, है ना। <coughs> तो यहाँ पर आपके पर्सन भी कुछ ऐसे ही इमेच्योर एनर्जी में मुझे नजर आ रहे हैं ना, कि बचपना बहुत ज़्यादा है, फूल की एनर्जी और पेज ऑफ कप्स की एनर्जी को अगर आप कंबाइन करके देखते हो तो आपको इस इंसान की इमेच्योर बिहेवियर का के बारे में बहुत अच्छी तरीके से पता चल जाएगा कि कैसे है ये इंसान। बिल्कुल भी इस इंसान में दिमाग नाम की चीज़ नहीं है, बद दिमाग है ये इंसान, घमंड में है ये इंसान। हालांकि बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड हो सकते हैं आपके पर्सन। इस इंसान ने अगर अपने टैलेंट को सही जगह पर यूज़ कर दिया ना तो ये इंसान बहुत कुछ कर सकते हैं लाइफ में, ओके। पर ये इंसान क्या करते हैं, गलत चीज़ों को अपना रास्ता बनाते हैं, गलत चीज़ों की तरफ अपना पाँव बढ़ाते हैं, गलत चीज़ों you know गलत गलत लोगों की संगत में ये पड़ जाते हैं, है ना। जो लोग इन्हें सिखाते हैं वही ये खुद करते हैं, खुद का दिमाग नहीं चलाते। The fool की एनर्जी। तो कितने सारे नेगेटिव बातें इस इंसान के कैरेक्टर में है, आप देख सकते हैं। बेवकूफ़ है, धोखेबाज है, एडिक्शन हो सकता है इस इंसान को कहीं ना कहीं शराब का या you know affairs का एडिक्शन या फिर ड्रग्स का एडिक्शन हो सकता है। धोखा देना, झूठ बोलना हो सकता है कि इनकी आदत का आदत में शुमार हो, है ना। यहाँ पर देखिए इग्नोर करना, घमंड होना, ऐसी तमाम जो बैड क्वालिटीज़ होती है ना गाइज, वो सभी मुझे पाइल नंबर टू आपके पर्सन में नजर आ रही है। पर यहाँ पर साथ ही क्या नजर आ रहा है, ये एक एक्शन भी है, ये एक, एक एक्शन है जिसके बारे में हम थोड़ी देर बाद बात करेंगे, ओके। तो यहाँ पर ये आपसे कहना चाहते हैं कि मैंने जितनी भी गलतियाँ की है, जितनी भी बेवकूफ़ियाँ की है, मैंने कभी नहीं सोचा कि you know तुम्हारे साथ ऐसा, तुम्हें इतना चीट करके धोखा देने के बाद में मैं जिस तरीके से तुम्हारे लाइफ से निकला हूँ या निकली हूँ, ये मैंने गलती की है और इस गलतियों का पछतावा मुझे अभी हो रहा है। तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर ये आपसे यही कहना चाहते हैं कि इन्हें अभी पछतावा है और मैं जो <coughs> सॉरी मैं जो है अपने आप को अब सुधारना चाहता हूँ। और सुधार कर यहाँ पर ये क्या करना चाहते हैं गाइस, सुधार कर ये इंसान you know definitely यहाँ पर जिस इंसान का एक्शन मुझे दो नजर आया है और यहाँ पर जो है फ्यूचर का एक बहुत ही बेहतरीन कार्ड जजमेंट का कार्ड निकला है। तो पहले इस इंसान के एक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। अभी के लिए ये इंसान आपको सोशल साइट पर बहुत ही ज़्यादा स्टॉक कर रहे हैं गाइस। बॉटम में भी इस इंसान की एनर्जी पेज ऑफ वैंड्स की आई थी, ओके, और यहाँ पर भी पेज ऑफ कप्स की एनर्जी आई है। तो यहाँ पर दोनों एनर्जी से ये दिखा रही है कि ये इंसान आपको अभी देख रहे हैं, आपको स्टॉक कर रहे हैं, दोस्तों के साथ आपकी जानकारी यहाँ पर ये ले रहे हैं, आप कैसे हो, कहाँ हो, कहाँ जाते हो, किस वक्त आते हो, इस सब चीज़ों की जानकारी ये इंसान कहीं ना कहीं से जुटा रहे हैं। यानी कि सोशल साइट्स इनका मेन टारगेट हो सकता है कि सोशल साइट्स पर ये बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं और you know आपकी तरफ नजरें ये बनाए हुए हैं कि आपके लाइफ में क्या चल रहा है, आप कहाँ क्या कर रहे हो, कहीं आप किसी और के साथ तो नहीं निकल गए। तो ऐसी चीजें स्टॉकिंग यहाँ पर अभी के लिए ये चल रही है। और पेज ऑफ कप्स यहाँ पर और एक चीज दिखाता है कि ये गुड न्यूज को दिखाता है, ये इंसान किसी भी वक्त आपको गुड न्यूज दे सकते हैं। ये आपसे ये कहना चाहते हैं कि मैं किसी भी वक्त धमक सकता हूँ, मैं किसी भी वक्त आ सकता हूँ, गुड न्यूज़ लेकर मैं यहाँ पर आ सकता हूँ। ये मैसेज ये आपको यहाँ पर पेज ऑफ कप्स के कार्ड से दिखा रहे हैं, बता रहे हैं आपको, ओके। देखिए सिक्स ऑफ यहाँ पर जो सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया है, ये भी यही दिखा रहा है कि जो चीज़ें इस इंसान ने पहले आपको नहीं दी है, है ना, यानी कि रिस्पेक्ट आपको नहीं दी है, है ना, इन्होंने लॉयल्टी आपको नहीं दी है, इन्होंने प्यार के बदले प्यार आपको नहीं दिया है, आपको हमेशा इन्होंने बहुत सी चीज़ों से वंचित रखा है, दूर रखा है। तो ये तमाम चीज़ें जो जो आपने इस इंसान के साथ मांगी थी ना, ये इंसान आप जो है आपके यहाँ पर जो गुड न्यूज़ है ना, वो गुड न्यूज़ यहाँ पर यही है कि they want to give you something. आपको ये अब आकर कुछ देना चाहते हैं और देने की बात जब यहाँ पर आती है तो यहाँ पर दो चीजें निकली है कि क्या देना चाहते हैं आकर, what what they want to give you. यहाँ पर दो चीजें निकली है, एक निकला है रिकॉन्सिल रिकॉन्सिलिएशन, है ना, कि ये जो है फिर से इस रिश्ते को फिर से जो है पैचअप करना चाहते हैं, फिर से मिलना चाहते हैं, फिर से आप इस रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहते हैं, है ना। तो यहाँ पर न्याय देना चाहते हैं, है ना, क्योंकि न्याय कैसे होता है, जब अन्याय यहाँ पर इतने सारे भर भर के हुए हैं तभी ये जाकर यहाँ पर न्याय का कार्ड आया है। ओके, कि अब जो है न्याय देना चाहते हैं, वापस आना चाहते हैं, रिकॉन्सिलेशन करना चाहते हैं। पहली बात ये है, ओके, कि रिश्ते में आना चाहते हैं आपके साथ। ओके, कुछ लोगों के लिए यहाँ पर शादी की बातें आई है, जैसा कि हेरोफेंट हमेशा लव मैरिज को दिखाता है, तो कुछ लोग यहाँ पर वापस जो आना चाहते हैं वो किस इंटेंशन से आना चाहते हैं गाइस, वो इस इंटेंशन से आना चाहते हैं कि they want to get married to you, ये आपके साथ आकर जो है शादी करना चाहते हैं और यही आपसे वो बताना चाहते हैं। पर यहाँ पर वो अभी किस प्रोसेस में है, यहाँ पर वो अपने अभी हीलिंग के प्रोसेस में है गाइस, ट्रांसफॉर्मेशन के प्रोसेस में है, यहाँ पर जो है अपने आप को सुधारने के प्रोसेस में है। पर कहीं ना कहीं इस इंसान के दिमाग में, इस इंसान के दिल में दो चाहत है, एक है आपके साथ रिश्ते में वापस आने की चाहत और दूसरे कुछ लोगों के लिए यहाँ पर है आकर डायरेक्ट शादी करने की चाहत। ओके, तो ये दो चीजें हैं जो ये इंसान आपसे इस रीडिंग के थ्रू कहना चाहते हैं। एक और बात यहाँ पर ये इंसान कहना चाहते हैं और वो है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि ये इंसान आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स हमें हमेशा एक ऐसे इंसान को दिखाता है जिसके दिल में बहुत सारा प्यार होता है। यहाँ पर प्यार से भी ज़्यादा है ना आपके इस डेविल को आपका जो दिल है ये पसंद है गाइज, आपका दिल और आपका जो एक केयर करने का जो तरीका होता है ना, जिस ढंग से आप केयर करते थे होंगे इनको, है ना, आ, खाना खाया नहीं खाया, चाय पिया नहीं पिया, है ना, आ, इधर मत जाओ उधर मत जाओ, गर्म कपड़े पहन लो, है ना, ये सब केयर होता है <laughs> गाइज, है ना। तो ये छोटी छोटी बातें जो आप इनके लिए क्या करते थे कभी, है ना, जब आप इनके साथ थे, है ना, तो ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा मिस करते हैं, बहुत ज़्यादा याद इन्हें आ रही है। और अट्रैक्शन की तो बात ही आप छोड़ दो, अगर आप लोग कभी फिजिकल रिलेशनशिप में रहे हो, फिजिकल रिलेशनशिप में भी नहीं रहे, अगर छोटी मोटी किस भी अगर आप दोनों के बीच में एक्सचेंज हुई है ना, तो वो उस छोटी सी चीज़ को भी बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। अभी अट्रैक्शन तो भरा हुआ है इस इंसान के आँखों में आपके लिए, you know बहुत अट्रैक्ट अट्रैक्टिव लगते हो आप इन्हें। ओके, तो अट्रैक्शन की बात ही यहाँ पर छोड़ दीजिए, डेविल ने दिखाई ही दिया है कितना अट्रैक्शन है, और साथ ही साथ अट्रैक्शन के साथ साथ प्यार भी है, मोहब्बत भी है, शादी की चाहत भी है। यू नो रिश्ते को लॉन्ग टर्म, अगर शादी, कुछ लोगों के दिमाग में अगर शादी नहीं भी चल रही है तो रिकॉन्सिलिएशन चल रहा है कि अभी आकर जो है पहले रिकॉन्सिलिएशन करते हैं, मिलते हैं, बात को आगे बढ़ाते हैं, रिश्ते को आगे बढ़ाते हैं ना। तो इस टाइप की सोच यहाँ पर इस इंसान के दिल में चल रही है और यही आपसे ये बात कहना चाहते हैं। साथ ही ये आपसे ये भी कहना चाहते हैं गाइस कि इस इंसान के लाइफ में अभी कुछ प्रॉब्लम्स चल रही है। ओके, कुछ चीज़ों को का कंपटीशन करते हुए इंसान मुझे नज़र आ रहे हैं कि हो सकता है कि इस इंसान को आप तक पहुंचने में जो आ, पहुंचने का जो रास्ता है वो रास्ता इतना आसान नहीं है। कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स यहाँ पर इस इंसान के रास्ते पर ब्लॉकेजेस वगैरह बाहर के लोगों ने यहाँ पर बिछा दिए हैं, जिसके वजह से भी इस इंसान को हो सकता है कि आपकी तरफ कदम बढ़ाने में थोड़ी यहाँ पर मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। और कुछ लोग यहाँ पर आपसे ये भी बताना चाहते हैं कि इन्हें हो सकता है कि फाइनेंशियल यहाँ पर प्रॉब्लम चल रही है। ओके, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स, कैरियर को लेकर अप एंड डाउन यहाँ पर कुछ हो सकता है। ओके, ऐसी चीज़ें भी यहाँ पर ये इंसान आपसे इस रीडिंग के थ्रू कहना चाहते हैं कि मेरा अभी कैरियर ठीक नहीं है, मेरे को अभी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हो रही है, तो हो सकता है कि ये ब्लॉकेजेस वो भी हो, है ना, जिसके वजह से अपने आप को लगता है, इन्हें लगता होगा कि मैं अभी जो है मेरा, मैं प्रॉपर स्टैंड नहीं ले पाया हूँ, तो मैं अभी जो है शादी करके क्या करूँगा, रिश्ते में आकर क्या करूँगा, तो पहले अपने आप को सेटल कर लूँ। तो ऐसी ऐसी तमाम बातें है ना, पर इच्छाएं, इनकी फीलिंग्स है ना, इनके थॉट्स सभी यही है कि वो आपके पास वापस आना चाहते हैं और आपको वो सब चीज़ें देना चाहते हैं जो ये इंसान आपको पहले नहीं दे पाए थे। तो समझ गए गाइस, यही सब चीज़ें चल रही है इनके दिमाग में। चलिए अब कुछ मैसेजेस भी देख लेते हैं हम। प्यार है पर दिखाना नहीं आता मुझे। ओके, प्यार है पर इन्हें दिखाना नहीं आता गाइस, दवा पिला तो जाकर। <laughs> काश की प्यार दिखाने की you know कोई दवाई होती तो हम घुट्टी घुट्टी की तरह पिला देते हैं ना guys. I dream about you, मैंने कहा है कि इस इंसान को आपकी बहुत याद आ रही है, है ना, आप इनके आंखों में है, मैंने कहा था। तो इन आप जो है आपके सपने इन्हें आते हैं गाइस, यानी कि सपनों में ही आपको देखते हैं। Okay, so you are all are in their dreams, सपने में हो आप इनके। ओह वाओ, कूल, बहुत ब्यूटीफुल। मैं वापस आना चाहता हूँ, प्लीज प्रे टू गॉड। हाँ, मैंने यहाँ पर मैं बोल ही रही थी कि ये आपके पास वापस आना चाहते, पर इनके रास्तों में जो है बहुत सारे, मैंने कहा है ना एक मिनट पहले ही ये बात कही थी कि बहुत लोगों ने यहाँ पर ब्लॉकेजेस क्रिएट किए हैं, ये आ नहीं पा रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर इन्होंने कह ही दिया कि मैं आना चाहता हूँ वापस, मेरे लिए ऊपर वाले से दुआ करो, मेरे लिए ऊपर वाले से प्रार्थना करो, मैं आना चाहता हूँ। ये है इनका मैसेज, ये कहना चाहते हैं आपसे। वाह। <coughs> तुम्हें आज भी देखता हूँ, तो ये तो मैंने यहाँ पर कह ही दिया है कि बॉटम में ही यहाँ पर देख लीजिए क्या निकला है, पेज ऑफ वैंड्स की एनर्जी निकली है यहाँ पर, पेज ऑफ कप्स। तो ये आज भी आपको देखते हैं डेफिनेटली, है ना, आपकी स्टॉकिंग यहाँ पर चल रही है। तो ये कह रहे हैं that they are stalking you, समझ गए गाइस। तुम मुझे कभी समझ नहीं पाओगी, ये कह रहे हैं कि आप इन्हें कभी नहीं समझ पाओगी। हाँ, तो यहाँ पर समझाया जो गया है, इंसान दिखाता जो है, इंसान देखते भी वही है। तो आपने जनाब जो दिखाया था हमने वही देखा है, तो आप जो है आकर हमें समझा दीजिए, ओके, कि आप कैसे हो। ठीक है गाइस, <laughs> यही रिक्वेस्ट हम कर सकते हैं कि नहीं, कि अगर आप इन्हें नहीं समझ पाए हो तो इनकी एक जिम्मेवारी होती है कि ये आकर आपको समझा दे कि मैं कैसा इंसान हूँ, है कि नहीं गाइस, करेक्ट। हाँ, तो आप प्लीज़ आइए, आइए और मेरे प्यारे प्यारे गाइस जितने भी तड़प रहे हैं प्लीज़ आकर उनसे बातें कीजिए, उन्हें समझाइए कि आपकी प्रॉब्लम्स क्या है, आपके दल-, दिल में दर्द क्या है, सब कुछ शेयर कीजिए, तभी जाकर तो सब कुछ होगा जनाब, है ना। तो प्यार किया है तो कुछ ना कुछ तो एफर्ट्स तो लगाने ही पड़ते हैं, है ना। तो इतना कहते हुए गाइस पाइल नंबर टू, आप आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो, और रीडिंग पसंद आई हो तो क्या करना है गाइस, वीडियो पर लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर देना और खुश रहना। लाइफ में हमेशा हंसते रहो, खुश रहो, ओके। देखिए मुझे यहाँ पर इतनी ज़बरदस्त खांसी हुई है, फिर भी मैं आप लोगों को खुश रखने के लिए हर एक संभव कोशिशें करती हूँ और मैं नहीं चाहती आप कि आप लोगों की आंखों से एक भी आंसू गिरे, ओके। तो बस खुश रहिए, खुश रहिए, पल बीत जाएगा गाइस, हर टाइम के साथ आपका दर्द कम होता चला जाएगा और ऐसे ही जिंदगी को हमें जो है जीना है संघर्ष करते हुए, ओके। तो रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज गाइस, आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि आप जानते हैं मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।